Hello traders, welcome to our channel data for trader. तो हम अपने चैनल पे बहुत से ब्रोकर्स की API को प्रीवियसली एक्सप्लोर किया है और इसी ट्रेंड को कंटिन्यू करते हुए आज हम एक्सप्लोर करेंगे धन ब्रोकर की API को। तो इस एक्सप्लोरेशन को मैंने फाइव पार्ट में डिवाइड कर रखा है। यूजुअली मैं हर एक API को इसी वे में एक्सप्लोर करता हूँ। सबसे पहले हमें चाहिए क्रेडेंशियल। किसी भी API को एक्सेस करने के लिए हमें चाहिए होता है API की, सीक्रेट की। हर एक ब्रोकर का अपना पैरामीटर है, पर यहाँ पे जो भी क्राइटेरिया है धन में वो हम एक्सप्लोर करेंगे। इन सेकेंड पार्ट हम जो भी Python के SDK नेसेसरी है उसे इंस्टॉल करेंगे, फिर हम उसे लॉगिन करेंगे यूजिंग our SDK। फिर आफ्टर that हमें सिंबल की लिस्ट चाहिए होती है। आपको पता होगा हर एक ब्रोकर की एक सिंबल की लिस्ट होती है, उसे मास्टर लिस्ट बोलते हैं। अपना अपना टर्म है, मैं यूज करता हूँ symbol token master list. Okay, एक सीसी फाइल होगी, उसे हम एक्सप्लोर करेंगे और फिर जो भी API अवेलेबल्स हैं उसके हम एक बार एक सिंपल सा उसका डेमो देखें कैसे उसे कॉल करना है। ये बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है, हर एक ब्रोकर में होता है, पर फिर भी हम इसको भी एक बार एक्सप्लोर कर लेते हैं। ओके, सो सबसे पहले आपको मैं दिखाता हूँ गिटहब पेज इसका। तो आपको गिटहब पेज मिल जाएगा धन का यूजिंग this URL। Okay, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। You can see here this URL। तो यहाँ पे अगर आपको एक्सेस करना तो आपको ये दो दो information, client ID and access token, अगर आपके पास ये दो इन्फॉर्मेशन है तो आप एक्सेस कर सकते हो API को। ये दोनों इन्फॉर्मेशन हमें मिल जाएगी धन के वेब पोर्टल पे। ये है home page of Dhan broker. अब यहाँ पे आपको जाना है प्रोफाइल में, you can click here my profile on Dhan. यहाँ पे आपको मिलेगा client ID, you can see client ID. Okay, तो ये आपको चाहिए क्लाइंट आईडी, जिसे आप कॉपी कर लो यहाँ से। ओके, कॉपी टू क्लिपबोर्ड। उसके बाद आपको चाहिए होगा एक्सेस टोकन। तो एक्सेस टोकन के लिए आपको यहाँ पे आना DhanHQ trading API and access, click here. धन की API को एक्सेस करने के लिए कुछ कंडीशंस हैं। तो जो फ्री ऑफ कंडीशंस अवेलेबल है वो क्या है, order placement, position portfolio, special order. जो भी आपकी नॉर्मल ऑर्डर कॉल होती हैं पोजीशन की, trade book की, वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती है। अगर आपको डेटा चाहिए, historical data, live market feed तो अभी है ही नहीं इनके पास, ये कमिंग सून में है। पर अगर हिस्टोरिकल डेटा आपको चाहिए तो इसके लिए कंडीशन है। कंडीशन क्या है कि आपको 25 F N O order per month place करने हैं। तो अगर आप ये क्राइटेरिया फुलफिल करते हो तभी आपको इसका एक्सेस मिलेगा। ओके, तो राइट now अगर हम आज जो एक्सप्लोर करेंगे उसमें हम केवल ये जो फ्री वाला पार्ट है वही एक्सप्लोर कर पाएंगे। अगर आप धन में ट्रेड कर रहे हो तो 25 ऑर्डर एफ एन ओ की बड़ी बात नहीं है, वो ईजिली अचीव हो जाएगा। पर ये एफ एन ओ, ये ध्यान रखना है आपको। तो अगर आप कैश सेगमेंट में ट्रेड करते हो तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो कि फायर्स या फिर जो भी फ्री ब्रोकर्स हैं, फ्री API देते हैं, उनका डेटा डेटा आप यूज़ कर सकते हो और ट्रेड यहाँ पे पंच कर सकते हो। तो एक अलग टॉपिक है, बट अभी जो इसका जो पार्ट है, जो फ्री पार्ट है और जो कंडीशनल पार्ट है, वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। ओके, तो जो फ्री पार्ट है हम उसको ऐसे एक्सप्लोर करेंगे। तो इसके लिए आपको चाहिए एक्सेस टोकन, तो वो आपको मिलेगा यहाँ पे, क्लिक ऑन एक्सेस टोकन। और यहाँ पे मैंने ऑलरेडी जनरेट कर रखा है, you can click on create new, और यहाँ पे आपको यहाँ वैलिडिटी सेट करनी है। तो आप इसे थर्टी डे या कुछ भी कर सकते हो। तो ऑब्वियसली कोई भी थर्टी डे करेगा ताकि हमें बार बार इसे जनरेट ना करना पड़े। You can set it thirty day, और यहाँ पे आप कुछ भी नाम ले सकते हो, लाइक मैंने यहाँ पे दे दिया demo, okay video, demo video, and यहाँ पे आप इसे जनरेट कर दो। तो you can see demo video, यहाँ पे एक टोकन जनरेट हो गया। और एक नीचे भी I think token यहाँ पे ऑलरेडी मैंने पहले भी जनरेट कर रखा है। ओके, तो you can see here expiry कितनी बची है, एक्टिव है कि नहीं है, डिलीट आप कर सकते हो। यहाँ से आपको मिल गया एक्सेस टोकन। ओके, और क्लाइंट आईडी आपको मिल जाएगा अपने प्रोफाइल से। ओके, अब हम Python में आके API को एक्सेस कर सकते हैं। So just copy this one. Okay, and paste here. तो मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है, स्टिल मैं इसको रन कर दे रहा हूँ। एज you know यहाँ पे आएगा requirement already satisfied, so just wait. तो इसके बाद की लाइन क्या है, also copy this one. So यहाँ पे देखो क्या है, from DhanHQ import DhanHQ। So again copy this one, you can see requirement already satisfied. तो मैं इसको मिनिमाइज कर दे रहा हूँ। ओके, अब यहाँ पे हम इंपोर्ट करेंगे, इंपोर्ट हो गया, no error, everything is fine. अब फिर हमारा है Dhan equal to client I D whatever. यहाँ पे क्लाइंट आईडी तो ये आपको यहाँ से पास कर देनी है, और ये एक्सेस टोकन हमने अभी जस्ट कॉपी किया, यहाँ पास कर दिया हमने, and just run this one. ये भी आ गया, इसका मतलब एवरीथिंग is fine. तो हमने लॉगिन कर लिया। अब लॉगिन हुआ या नहीं हुआ इसे पता करने के लिए सिंपल कॉल आप क्या कर सकते हो, देखो प्रोफाइल कॉल तो यहाँ पे नहीं है, तो हमारे पास है जो ऑप्शन है वो है यहाँ पे you can see this one, fund limit, just call this one, सबसे ईजी है। So just run this one and you can see यहाँ पे आ गया हमारा फंड की लिमिट। तो फंड लिमिट यहाँ फोर नाइन पॉइंट थ्री सेवन है, अगर मैं यहाँ पे जाऊँ four nine nine point three seven, तो इस मीन्स एवरीथिंग इज करेक्ट। अब जो फोर्थ स्टेप है, सिंबल की जो लिस्ट है, वो पार्ट इनका मुझे नहीं सही लगा। ये बहुत इन्होंने बहुत इन्फॉर्मेशन यहाँ पे नहीं प्रोवाइड कर रखी है, और I don't know उन्होंने ऐसा क्यों नहीं किया। It's a very easy thing, और हर एक ब्रोकर में इन्फॉर्मेशन होती है, लाइक एक्सपायरी डेट की कोई कॉलम नहीं है। मैं आपको भी दिखा रहा हूँ, सो आपको आइडिया मिल जाएगा। ओके, तो ये लिस्ट कैसे मिलेगी, तो अगर आप जाओगे इनकी डॉक्यूमेंटेशन पे, ओके, तो ये आप यहाँ पे ये आपको मिलेगा पहला पेज इनका, ओके, DhanHQ डॉट सी यू। यहाँ पे आप जाओगे API doc, click on API doc, और यहाँ पे आपको नीचे आना है, तो you can see जब आप ऑर्डर को एक्सप्लोर करोगे so you will get this link. यहाँ पे ऑर्डर प्लेस करने के लिए आपको चाहिए सिक्योरिटी आईडी, वो कहाँ से मिलती है, तो इन्होंने यहाँ पे एक लिंक दिया है, तो you can just copy link address, okay, और इसको मैं यहाँ पे पेस्ट करूँ, देखो ये है यू आर एल, ओके, तो इस यू आर एल के थ्रू आपको सिंबल की मास्टर लिस्ट मिल जाती है। तो इसको आप सिंपल पांडा से भी एक्सेस कर सकते हो, पर उसमें प्रॉब्लम है। तो यही मैंने बोला ना कि इनकी जो ये सिंबल की फाइल है थोड़ी उसमें प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है, अगर आप इसको डाउनलोड करोगे ना, तो मैंने यहाँ पे डाउनलोड कर रखा है, you can see ये स्क्रिप्ट मास्टर फाइल, और यहाँ पे देखो तो कुछ पैरामीटर मिसिंग है। क्या है मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। यहाँ पे आप देखो तो यहाँ पे लॉट यूनिट है, so you can come back. यहाँ पे देखो जैसे लेट्स ये अपना लेट्स से एच डी एफ सी ले लेते हैं, अब इसका जो लॉट साइज है वहाँ पे है ही नहीं। सो I don't know उन्होंने लॉट साइज क्यों प्रोवाइड किया, it's not a big deal, मतलब आप इसे प्रोवाइड कर सकते थे, तो इन्हें यहाँ ऐड करना चाहिए लॉट साइज। तो यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है, जैसे लाइक स्ट्राइक, ओके, स्ट्राइक कोई एक्स्ट्रा कॉलम नहीं आपको मिलेगी, कॉल पुट की नहीं है, एक्सपायरी का भी कोई नहीं है कॉलम, और लॉट का भी नहीं है। ये सब आपको खुद ही मैनेज करना है, ओके। और देखो इसको आप डायरेक्टली पांडा से रीड नहीं कर सकते, क्यों? अब मैं ट्राई करूँ, so let's say I am going to try this one. Error क्यों है, देखो यहाँ पे क्या है, expected eight field in line one three two six eight one. अब आप यहाँ पे इस लाइन पे जाते हो, I think ये फाइल पुरानी है, बट एग्जैक्टली प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो column you can see column fix है, ओके। आप लास्ट में आओगे, सो you can see You can see यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि अब देखो यहाँ पे एक्स्ट्रा कॉलम आ गए हैं कुछ, जेम एंड ज्वेलरी, डायमंड। तो ये जो कॉलम एक्स्ट्रा है इसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है पार्सिंग में। तो ये एक ये भी प्रॉब्लम है, तो इनको ये भी फिक्स करना चाहिए I think. यहाँ पे देखो ये एक एक्स्ट्रा कॉलम है, तो इस वजह से आप डायरेक्टली इसको सिंपल जैसे हम पांडा में एक्सेस करते हैं, आप इसे ऐसे एक्सेस नहीं कर सकते। इसके तरीके हैं कैसे इसे हैंडल करना वो हम देखेंगे कोड में। तो इस सी एस वी फाइल को लोड करने के लिए हमें कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे रीड सी एस वी के आर्गूमेंट्स में। ओके, तो मैं यहाँ पे जस्ट कॉपी कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो तो इनिशियली क्या था, you can also remove this one. तो यहाँ पे इनिशियली हम क्या करेंगे, पहले हम एक रो को एक्सेस करेंगे। Okay, so you can call this one. तो मैं क्या कर रहा हूँ, just calling this one first. Okay, so हम क्या यहाँ पे कर रहे हैं, हमने जस्ट पास किया है N row N row equal to one, means कि हमें केवल एक ही रो चाहिए। Okay, just call this one first. यहाँ पे देखो एक कॉलम आ गया। अब इससे हम क्या करेंगे, जो भी ये कॉलम्स हैं इनका हम कॉलम्स के नेम लेके आ जाएंगे। Okay, so what you can do, अगर मैं यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे ये कॉल करूँ मास्टर रीड डॉट कॉलम, ओके, तो यहाँ पे देखो कॉलम के नेम आ गए। ओके, अब इस नेम को मैं आगे पास कर दूंगा इसमें, sorry I am going to delete this one. Okay fine. अब देखो क्या होगा, जैसे मैं इसको रन करूँगा, जस्ट वेट, ये देखो ये अपना पास हो गया। तो थोड़ा चेंजेस करने पड़े बट हमने फाइनली इसे कर लिया। तो मैं इसको एक साथ ही क्लब कर दे रहा हूँ। ओके, सो बस मैंने एक्सप्लेन करने के लिए इसको ब्रेक कर दिया था, so that you can get better idea कि हम ये क्यों कर रहे हैं। हमें हर चीज़ के पीछे का कारण पता होना चाहिए। So just again I am going to run this one, wait few second, fine. तो ये हमने पास कर लिया। अब यहाँ पे देखो मैंने बताया ना कि यहाँ पे आपके पास ये लॉट का नंबर नहीं है, यहाँ पे सब नल है, और यहाँ पे आप एक्सपायरी कॉलम नहीं है, स्ट्राइक का कोई कॉलम नहीं है, ऑप्शन का सी बी ए कोई कॉलम नहीं है। तो आपको ये फिल्टर आउट करना पड़ेगा। ओके, तो कैसे करना है इसका भी एक तरीका है सिंपल। तो पहले हम देखते हैं कि ये हमारी जो कॉलम है ना ऑप्शंस की वो कैसे दिखती है। ओके, सो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, you can just filter out options first. Fine, तो यहाँ पे अपने पास आ गया है ऑप्शन इंडेक्स की लिस्ट। सो आप देखो तो एक पैटर्न है, अगर आप चाहो तो इसे इजीली फिगर आउट कर सकते हो। यहाँ पे देखो क्या है, पहले सिंबल है, फिर डेट है, फिर मंथ है, एक्सपायरी बेसिकली एक्सपायरी मंथ है, और यहाँ पे फिर स्ट्राइक है, फिर यहाँ पे ऑप्शन टाइम है। तो ये सेम पैटर्न सब में है। अगर आप यहाँ पे O P T S T K भी करते हो, अगर मान लो मैं यहाँ पे स्टॉक कर दूँ तो you can see यहाँ भी देखो क्या है एस्ट्रल, फिर यहाँ पे देखो ये एक्सपायरी है, फिर यहाँ पे स्ट्राइक है, फिर यहाँ पे कॉल पुट है। तो पैटर्न फिक्स, अगर आपको ये पता है एग्जैक्टली कि हमें इस इंस्ट्रूमेंट की इस एक्सपायरी में ट्रेड करना है, तो you can easily fetch this security ID. Okay, पर इसको आप चाहो तो ब्रेक कर सकते हो। तो अगर मैं इस कॉलम को ब्रेक कर दूँ, यहाँ पे एस्ट्रल, इनको मैं एक डिफरेंट डिफरेंट कॉलम में अगर स्प्लिट कर दूँ तो हम इजीली कॉल पुट को भी फिल्टर कर सकते हैं। ओके, तो ये कैसे करना है, इसके लिए ऑलरेडी मैंने कोड लिखा हुआ है। I am just going to copy that one. So you can run this line. So okay, so आप यहाँ पे इसे रन करोगे, अभी देखो क्या हुआ। Okay, so you can see यहाँ पे मैंने क्या किया है, ब्रेक कर दिया है। तो अभी आपको यहाँ पे समझ नहीं आ रहा होगा, तो फिर से हम अब इस मास्टर लिस्ट को फिर से हम कॉल करते हैं। ओके, सेम थिंग मैं यहाँ पे कॉल कर रहा हूँ। ओके, तो you can see some changes here. अब देखो क्या हुआ यहाँ पे, यू कैन सी ये तो पहले हमारा था कस्टम सिंबल, ओके। अब देखो यहाँ पे मैंने इसे स्प्लिट कर दिया basically, so you can see this one. तो मैंने क्या किया, इस कॉलम को मैंने स्प्लिट कर दिया, एस्ट्रल एक कॉलम में आ गया, फिर 29 एक कॉलम में, दिसंबर एक कॉलम में, फिर यहाँ पे स्ट्राइक है, फिर ऑप्शन टाइप। आफ्टर दैट आप इजीली कॉल पुट के बेसिस पे या स्ट्राइक के बेसिस पे इसे फिल्टर कर सकते हो, ओके। और यहाँ पे एक्सपायरी भी आपकी अलग है, ओके। तो आपको डेट पता है, मंथ पता है, तो आप डेट, मंथ और स्ट्राइक पास करके इसमें से ईजिली सिंबल्स को फेच कर सकते हो। तो इस तरह से आप मास्टर लिस्ट को ब्रेक करके ईजिली अपने अकॉर्डिंग से फिल्टर कर सकते हो। तो अब हम एग्जाम्पल देखते हैं कुछ। सो मैं इसको फिर से एक साथ क्लब कर दे रहा हूँ, ओके। सो यहाँ से हम उठाते हैं इसको और फिर यहाँ पे मैं पेस्ट कर रहा हूँ। तो ये अपनी एक फाइल हो गई कंप्लीट, ओके। ये मैंने आपको बस एग्जाम्पल के लिए सब ब्रेक कर दिया ताकि आप समझ सको एग्जैक्टली हमने क्या किया। तो ये आ गई अपनी मॉडिफाइड मास्टर लिस्ट जहाँ पे मैंने कुछ एक्स्ट्रा कॉलम ऐड किए हैं, ओके। अब हम आते हैं कुछ सिर्फ हम फिल्टर करते हैं, तो मैं सब डिलीट कर दे रहा हूँ, so we don't get any confusion, okay. अगर हमें कोई इक्विटी सेगमेंट के स्टॉक को फिल्टर करना है तो you can filter in this way, same instrument name is equal to equity, और हमारा जो ट्रेडिंग सिंबल है वो सिंपल है एस बी आई एन, जो हमारा मेन सिंबल होता है एन एस सी पे भी, और dash E Q. Run this one, और यहाँ पे आ गया एस बी आई की सिंबल, ओके। तो यहाँ पे आप कोई भी इक्विटी का सिंबल यहाँ पास कर, लाइक एच डी एफ सी अगर चाहिए तो एच डी एफ सी कर दो यहाँ पे, you will get H D F C, okay. अगर आप ई क्यू नहीं पास करोगे तो ये क्या करेगा, आपको देगा बी एस सी का। So you can see this one, ये देखो ये बी एस सी से है, ओके। ई क्यू पास करोगे तो एन एस सी से आता है, अगर ई क्यू आप पास नहीं करते हो तो ये बी एस सी सेगमेंट आएगा, ओके। तो ये आपको बस ध्यान रखना है। तो यूजुअली हम एन एस सी में ट्रेड करते हैं तो you will go with E Q, okay. तो ऐसे आपको इक्विटी सेगमेंट के सिंबल को फिल्टर करना है। अगर हमें एम सी एक्स सेगमेंट में कुछ फिल्टर करना है, लेट्स से सिल्वर एम आई सी, ओके, तो आपको क्या करना होगा, you can pass this one. आपका जो एक्सचेंज आई डी क्या है एम सी एक्स, ओके, और सिंबल हमारा सिल्वर एम आई सी है and silver symbol equal to this one, okay. यहाँ देखो मैंने फिल्टर कर दिया सिंबल को, ये देखो ये हमने फिल्टर किया सिंबल, ओके। तो आप यहाँ पे सिंबल को फिल्टर करके एम आई सी और इंस्ट्रूमेंट मोड क्या होगा, F U T C U M, okay. Run this one and you can see ये आ गई हमारी सिल्वर की लिस्ट। अब यहाँ पे देखो मैंने ब्रेक कर रखा है, यहाँ तक तो सब सेम था, यहाँ पे सिल्वर एम आई सी है, फिर ये नवंबर, ये एफ यू टी और ये नन है, मतलब जो इन्फॉर्मेशन नहीं है वो नन हो जाएगा। इस तरह से आप एम सी एक्स के किसी भी सिंबल को फिल्टर कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पे क्रूड ऑयल कर दूँ, सो यहाँ पे क्रूड ऑयल आ गया, ओके। अब हम देख लेते हैं कैसे ऑप्शन के सेगमेंट को फिल्टर करना। जस्ट कॉपी दिस वन और यहाँ मैं पेस्ट कर रहा हूँ। अब देखो यहाँ पे एम सी एक्स है, तो यहाँ पे एन एफ ओ नहीं है, यहाँ पे एन एस सी है, ओके। यूजुअली एन एफ ओ होता है, यहाँ पे एन एस सी होगा। एंड सिंबल में पास करना है Nifty, so I am just assuming Nifty, okay, Nifty. और इंस्ट्रूमेंट नेम आप यहाँ पे ये देखो, ये बेसिकली मैंने उसके लिए किया था, हाँ, क्या बोलते हैं, एम सी एक्स के लिए। पर यहाँ पे हमें क्या करना है, मान लेते हैं हमें एम सी एक्स चाहिए, और सॉरी निफ्टी का चाहिए, और मेरे को चाहिए call side, okay. Option type equal to call, okay, so call. यहाँ पे एनएससी से निफ्टी सेगमेंट के सारे कॉल आ गए। ओके, ये सब कॉल है। तो हमें ऐसा नहीं करना, मान लेते हैं हमें स्ट्राइक वाइज चाहिए कुछ, इसी स्ट्राइक का चाहिए, so you can just again filter. Basically ये पांडास की फिल्टरिंग है, अब मैं इस पर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। सो मैं आपको बस एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि ये जो हमने कॉलम फिल्टर किया है, जैसे यहाँ पे स्ट्राइक है, तो देखो ये जो है ना, ये अभी भी ये बेसिकली स्ट्रिंग फॉर्मेट में, इसे आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा न्यूमेरिक में, पर जस्ट अज्यूम किए अभी स्ट्रिंग में ही है, so eighteen thousand and run this one. Oh something, okay sorry, यहाँ पे एक्स्ट्रा एम्परसेंड ऐड हो गया, रन दिस वन। यहाँ पे देखो एटीन थाउजेंड के जितने भी ऑप्शन हैं वो सारे आ गए। अगर आपको एक्सपायरी वाइज फिल्टरिंग करनी है तो मैंने आपको यहाँ पे दिखाया कैसे आप एक्सपायरी डेट और मंथ को भी पास कर सकते हो। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसे जस्ट कॉपी कर रहा हूँ, okay, and just again pasting. अब यहाँ पे आप क्या करोगे, एक्सपायरी डेट, ओके, तो मान लेता हूँ कि, अ, लेट से फाइव जन की बात कर लेते हैं, तो जीरो फाइव, ओके, और यहाँ पे एक्सपायरी मंथ होगी हमारी जैन, जैन। तो इतना सा फिल्टरिंग के बाद हमें निफ्टी फाइव जैन की एटीन हंड्रेड की एक्सपायरी मिली है। ओके, इतनी फिल्टरिंग के बाद आप जाके ऑप्शन की किसी एक इंस्ट्रूमेंट को फिल्टर कर सकते हो। अगर आपको ऑलरेडी पता है सब कुछ, okay, you know everything initially, तो इतना कुछ करने की जरूरत नहीं है। आप इजीली इस सिस्टम को, इस, इसको फॉर्म कर सकते हो, Nifty zero five Jan, okay. But मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे कॉल और एक्सपायरी मंथ होनी चाहिए थे। समटाइम हमें अगर नेक्स्ट मंथ में ट्रेड करना है या फिर हमें स्पेसिफिक स्ट्राइक को ट्रेड करना है तो इसके लिए यहाँ पे एक एक्स्ट्रा कॉलम होना चाहिए। जैसे आप अगर काइट में देखोगे, I can show you kite master list. अगर आप काइट की मास्टर स्क्रिप्ट देखते हो तो you can just run this one, just wait. यहाँ पे देखो तो आपके पास है एक्सपायरी की एक्स्ट्रा कॉलम है, स्ट्राइक का है, टिक साइज है, लॉट साइज है, इंस्ट्रूमेंट है। तो इस तरह से सेम वे में यहाँ भी हमारे अकॉर्डिंग कॉलम होने चाहिए थे, ताकि हमें इतना सब नाटक नहीं करना पड़ता। ओके, यहाँ पे हम चाहें तो इजीली एक्सपायरी के बेस पे फिल्टर कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप एक्सपायरी बेस पे फिल्टर नहीं कर सकते, आपको पहले एक्सपायरी को मैनुअली यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा। यहाँ पे आप एक्सपायरी को सिंपली फॉर्मेट सॉर्ट कर सकते हो ईजिली। ओके, तो ये डिफरेंसेस हैं, कुछ प्रॉब्लम्स हैं, I think in future they will sort out this one. Okay, so ये तो सिंपल की somehow you can manage this one. Okay, अब हम आते हैं लास्ट पार्ट पे, जो भी API अवेलेबल्स हैं इसमें free of cost you can say. So यहाँ पे देखो कौन सी API आप एक्सेस कर सकते हो। तो सबसे पहला अपना है ऑर्डर का, तो I am just going to copy this one. Okay, so just run this one at last. तो ये देखो ये अपना है वन थ्री थ्री, ये एच डी एफ सी बैंक का है। अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो अगर मेरे को यहाँ मैंने I think S B I fetch किया था, I am going to pass one three three zero. Okay, N S C buy, अगर मैं इसको रन करता हूँ तो ऑब्वियसली मार्केट बंद इस time, so you can see market is close, one to place offline order. तो यू कैन प्लेस, अगर लाइव मार्केट में प्लेस करोगे तो ये वर्क कर जाएगा। ओके, ये जो भी पैरामीटर्स हैं वो आपको मिल जाएगी यहाँ पे। आई थिंक लास्ट में इन्होंने कुछ प्रोवाइड कर रखा है। ओके, यहाँ पे नहीं है। So what you can do, आप यहाँ पे सिंपल क्या करो ना, आप सिंपल कॉल करो D I R N D H A N, okay, just run this one. तो यहाँ पे आपको मिल जाएगी जो भी पैरामीटर्स आप देख सकते हो। यहाँ पे जैसे आप देखो तो क्या है, मार्केट, मार्जिन, लिमिट। ओके, तो आप समझ सकते हो कि लिमिट, मार्जिन और मार्केट कहाँ यूज होगा। मार्केट यहाँ पे आप पास कर रहे हो। ओके, तो इसके अलावा आप मार्केट की जगह पे आप यहाँ पे लिमिट पास कर सकते हो। ओके, इंट्रा पास कर सकते हो या फिर सी एन सी पास कर सकते हो। You can see C N C buy है, ओके, बी यू. तो आप ऐसे भी एक्सप्लोर कर सकते हो और इनकी यहाँ पे API में यहाँ पे एनेक्सर भी है, आप इसे भी फॉलो कर सकते हो। ओके, और ये ऑर्डर लिस्ट आपको फेच करना है तो you can just call order list. So मैंने कुछ ऑर्डर इसमें प्लेस किए थे मार्केट टाइम पे, so just call this, you can see ये ऑर्डर आईडी आ गई। ओके, अगर मैं जाऊँ धन के इसमें ऑर्डर में, यू कैन सी यहाँ पे आपको कुछ ऑर्डर मिलेंगे टाटा स्टील के रिगार्डिंग। सो ये ऑर्डर सेम यहाँ पे, okay, you can see this order. फिर अगर आपके पास ऑर्डर आ गया तो after that what you can do, आप चाहो तो यहाँ पे अब कोई ऑर्डर तो है नहीं तो हम कैंसिल नहीं कर सकते, पर you can call get position also. So get position and run this one. यहाँ पे देखो पोजीशन आ गई है, आ, यहाँ पे ट्रेडिंग सिंबल टाटा स्टील है एंड कितना पी एन एल है, you can see realise profit point nine. तो आपने पोजीशन को भी चेक कर लिया। trade book अगर आप चाहो तो कॉल कर सकते हो, somewhere trade book is also there, या trade book, okay, so call this one. Order ID हम पास नहीं करेंगे, जस्ट रन दिस वन। तो यू कैन सी जितने भी ऑर्डर एग्जीक्यूट हुए हैं उसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आ गई। तो ये बहुत ही बेसिक पार्ट था। किसी भी API को एक्सेस करने में प्रॉब्लम जो आती है वो लॉगिन में आती है और सिंबल के जो लिस्ट होती है उसको मैं उसको फिल्टर करने में। इसके बाद की चीज़ें बहुत ही स्मूथ होती हैं। यू कैन सी आपको बस कॉल करना है और आपको यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन मिल रही है। ओके, तो इसमें मुझे कुछ ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं करना, एक्सप्लेन नहीं करना है आपको। आप यहाँ पे सिंपल यहाँ से पेस्ट करोगे ना अगर, तो तब भी आपको आइडिया मिल जाएगा। और ये फंड लिमिट हमने देख ही लिया था स्टार्टिंग में ही। ओके, सो अगर मैं इसको भी रन करूँ, ओके, मिनिमाइज दिस वन, यहाँ पे फंड आ गया। जो भी बेसिक API कॉल्स हैं like order book, trade book, position, okay, ये सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल है। कैसे ऑर्डर प्लेस करना वो भी मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है। बाकी यहाँ पे एग्जांपल दे रखा है, तो you can just copy this thing and paste in your editor. Okay, और कैंडल डेटा से रिगार्डिंग जो API है उसको तो हम एक्सप्लोर नहीं कर पाएंगे क्योंकि जो क्राइटेरिया 25 ऑर्डर का वो भी सेटिस्फाइड नहीं है इस अकाउंट में, so we can not explore this one. अगर आपके पास है तो आप इसे कॉल करके चेक कर सकते हो। अब नेक्स्ट पार्ट हम देखेंगे कैसे आप ट्रेडिंग उसे डायरेक्टली ट्रेड कर सकते हो यूजिंग धन वेबहुक यूआरएल फीचर। ओके, ये बहुत ही अच्छा फीचर है। अगर आप इक्विटी में ट्रेड करते हो तो आप डायरेक्टली ट्रेडिंग उसे यहाँ पे आपको एक लिंक मिल जाती है, you can just place that link and trade. तो ये मैं नेक्स्ट पार्ट में आपको एक्सप्लोर करूँगा। ओके, तो ये बहुत ही मुझे सही फीचर लगा धन में, that's why I exploring this API। ये कुछ पॉइंट इनके बहुत ही यूनिक है, सो हम उसको भी आगे इन वीडियोज़ में कवर करेंगे। Okay, so thanks for watching this video, see you soon my next part. Over and out, bye.